आज बहुत बड़ा गट चुका है आप जानते हैं देश का सबसे बड़े बहुत बड़े स्नेक शवार भाबा सुरेश भाबा सुरेश कोई पहचान का महताज नहीं है इसको पूरे भारत में ऐसा कोई सक्स नहीं ऐसा कोई आदमी ने जो इन्हें नहीं जानते होंगे ज्यादातर आदमी यूटूब फेस्बूक कहीं ना कहीं इनके वीडियो नज़र आयता है और इन बंते हैं और यह संप को बचाने का काम करते हैं सांप रिष्कु करते हैं और जंगल में इसको जाके रिलेश करते हैं और दोस्तों यह आज से नहीं बहुत दिनों सब्सक्राइए और लगभग आज 50,000 से ज़्यादा इस आफ्रेश कर चुके और यह खास करके कीं कोब्रा क अने हमारा देश का सबसे बड़ा कर लेते हैं कि मैं को यह असानी से यह रिखुर कर लेते हैं रोसकी के साथ कोई हूं या टॉंग योजन एक करते कितने भी कितने खोंका कितने बड़े शाज ऑग से उसके बाद उस साफ से वो बहुत तरह तरह स्टेंड करते हैं और बहुत निदर हैं लेकिन इसी निदर्ता के कारण उनके साथ बहुत ऐसा गटना घढ़ चुका है जो इससे पहले लगाता और उनको अ सो से जादा मुझे लगता है उनको बाइट कर चुका है और मौत से कई बार वो हॉस्पिटाल में लड़ चुके हैं बहुत से रादमी को यह मनना है कि उनके बॉडी में नीरो टॉक्सिन का एंटीडोट बना हुआ जिसके कारण में कुछ नहीं होता लेकिन आइसा कोई बात नहीं है सांप किसी भी इनसान को काटेगा तो उन्हें जो है एंटीफेनम का ज़रु रहता है अगर ऐसा होता तो आज होस्पिटाल में भड़ती नहीं होते आभी वह मौत से जूज रहे हैं अभी पूरी तरह फुली कोमा में हैं तो अगर वह एंटीबोडी बना हुआ रहता तो आज सांप किसी को भी काटेगा उनके बोड़ी में असर कर सकता है विसरते इनसान छोड़के दुसरे पर जाती है जैसे नेवला होता है उसको भी असर करता है लेकिन काम असर करता है लेकिन आज हम बात के नवन बाबा सुरेश को बाबा सुरेश को बाइट के से किया एक स्प्र और शाप लंबाई है पांच फूट का शाड़े पांच फूट का लगबर लंबाई है और उस समय में साप कभी विकिसी वक्त हमारे बॉडी में कहीं पर भी बाइड कर सकता है उसके इसी गलती को बार-बार वह दोरा में डाल रहे जब वह एक्सपर्ड है जब वह इतने बड टिप नहीं करना चाहिए जो देख रहे हैं दोस्तों मैं उनके बहुत बड़े एक्सपर्ड है लेकिन बहुत सरह होता है बहुत समय यह होता है हम भी रिसकू करते करते हैं जब बहुत ज़्यादा पुन रूप से परिपक हो जाता ना उस समय अंदर में आत्म आत्म गर्व दुनिया का कोई बी एक्सपार्ट कितने बड़ हो उसको मौका मिल लेगा आपको बड़े लेगा वाल्ड का बड़े बड़े एक्सपार्ड भी इससे मात खा चुके हैं दोस्तों इसलिए अब सभी कोन रदे जितने ने जन्य जन्रशन है जो भी रेस्कू कर रहे हैं अब स जादा इसवां रहे हैं ज्यादा करने के बजाओ उसको छुप चाप साप जो ख धोला में बम ऐगमे ड़िए ज्यादा करका खास बेगशिक है आप उसका बॉक्स कर सकते हैं पीबीक्र इससमें बहुत बहुत जाएम उसके कर सकते हैं बड़े-अक्सioneश्त होते हैं ओधन क आप हम क्लीप दिखा रहे आपको क्यार लगा मुदी एक इंडिया का मोस्ट भेनमा रसल वाइपा मुझे पता है क्या उनके मन में है क्या हो चाहते हैं कि रसल वाइपार एक डब्बे का अंदर में उनका अंदर हाथ घुशा रहे हैं मैं जो इससे शे से अकसर जो नियुज़राशन है जो अभी जो सांप पकना सीख रहे हैं उन सभी को अनुरुद है आप जैसे हैं वही है आप लेकिन जो हमारा वाइलाप का जो नियम होता है उसको नियम को मानिए और उसके बाद सुलक्षित सांप रे हैं एंडिया में कोई क इसे क्या कर रहा है उसको मत फोलो किजिए आप उसको गुरु मत मानिए ना मुझे ना दुनिया का और किसी भी बड़े-बड़े करेंगे वह ज्यादक नहीं दोस्तों प्लीज आप अपने बचने का उपाय किजिए सांप को पकड़िए चुप चाब उसको जो है बेग में जोला में जिस जागा में रिस्कु करने कब डालते हैं उस जागा में उचके खास करके बेग और प्लास्टिक थैली या प्लास्टि इस जो बड़े आदमी उनको आप देखे होंगे डिस्कवरी या नेसनल जेगरफी में उसका बारे में उनके बारे में बहुत सरा वीडियो उनके बारे मी चला है आप देखे होंगे लेकिन एक चीज़ कहना चाहता हूं दूस्तों प्लीज भाबा सुरेज जी एक स्नेक प्रूज में हम लग सुनते हैं लगभाग दोसु धाइसो तीन से वान उनको बाइट कर लिया क्या यह क्या दर्सना चाहते हैं दोस्तों प्लीज मैं भाबा सुरेजी को उपर वला से भगवान से दुआ मंगता हूं यो सही सलामन हमारे बीच आए और उसी तरह अपना काम में से करते हम भी बच्पन में दोस्तों उन्हीं को ही फोलो किया उन्हीं को देखा किस तरह करते हैं लेकिन मेरें अंदर में जो चीज नहीं है मैं वह नहीं करूंगा मैं नहीं चाहता हूं कि मेरे साथ को घट मेरा पूरे परिभार को उसको भोगतना पड़े इसी विए मैं सांप चोड़ते हैं उस सांप सो जो घो सकता हूं मर सकता है ऐसे लिए कि आज यह सांप पकड़े और यहां से 100 km दूर कुम्हें चोड़े न यहां सांप पकड़े न ताकि आप देर सो किलोमेटर चोड़ें पचास किलोमेटर नहीं सांब को रेस्कु कीजिए लगभग 10-15-20 किलोमेटर का डिस्टंस में आप इसको सांब छोड़ी है ताकि है वह बज़ पाए वहाँ पर और वह अपना सर्वाइब कर पाए दोस्तों आज के लिए तना ही आप सभी को अन बहुत खुश होंगे दोस्तों आज के लितने जहिन जहिन जहे भाराव